All in one Sunil Khare YouTube channel में आपका स्वागत है दोस्तों। आज की हमारी जो तैयारी आप देख रहे हैं, ये मिर्च है, ये अदरक है, ये प्याज है, ये लहसुन है और ये चने की भाजी है। ये आप जो फ्रेश पुदीना है, ये टमाटर हैं और ये इसमें जो आप देख रहे हैं, ये प्याज के डंठल हैं और इसमें लहसुन के भी डंठल हैं, ये हरित। तो ये हरित डंठल जो हैं, आप कोई भी आप अपनी साग में डालेंगे तो ये अलग फ्लेवर देता है, तो ये इसलिए ज़रूरी है। और ये आप देख रहे हैं, ये चुकंदर है, ये मेथी की फ्रेश भाजी, ये पालक है और ये लाल भाजी है और ये आप देखें ये धना है। तो ये सारी तैयारी हमने अभी ये धो के रखा है और धो के रखने के बाद जो हमारा अगला स्टेप होगा वो इसकी हमें सबकी कटिंग करनी है। तो ये जो हम इसकी कटिंग करेंगे, ये अभी यहाँ से बिल्कुल फ्रेश जो है चने की भाजी निकाली, तो ये इसकी हम कटिंग करेंगे। अब आज जो है पचास लोगों के मान से ये चटनी बन रही है, तो इस हिसाब से आज की हमारी जो तैयारी है वो थोड़ी सी आपको डिफरेंट लगेगी। अच्छा, और मैं आपको बता दूं कि ये जो सारा उत्पाद है ये इसी किचन गार्डन का है और बिल्कुल जैविक है पूरी तरह, इसमें कोई फर्टिलाइज़र का यूज़ नहीं किया गया है। तो इसका और भी गहरा जो है स्वाद मिलेगा, ये तय है बिल्कुल। तो हम अपनी जो नेक्स्ट तैयारी कर रहे हैं वो तैयारी हमारी होगी कि हमें इसे जो है आ, कटिंग करना है। क्योंकि हमने ये सब जो है साफ़ कर लिया, अच्छे साफ़ पानी से हमें साफ़ करना चाहिए। आ, ये हरी सब्जी का जो है ख्याल रखना चाहिए कि हमें नमक के पानी से जो है हरी सब्जियां धोना चाहिए, पर ये याद रखें कि ये चने की भाजी नहीं धोते हैं, तो इतना आपको याद रखना होगा। तो ये आपने देखा हमारी तैयारी, सारी सब्जियां जो हैं बिल्कुल फ्रेश हैं। तो ये फाइनली हमारी टमाटर की तो कटिंग हो गई है, इसमें अभी पाँच मिनट लगा है और अभी ये भाजी को भी काटने में लगभग पूरा मिक्स कर दिया मैंने, तो इसको भी काटने में पाँच मिनट लगेगा और इसको इसकी तैयारी में थोड़ा सा पंद्रह मिनट बीस मिनट लगेगा क्योंकि लहसुन में टाइम लगता है। तो ये है वर्क अभी, तो ये कंटिन्यू चलेगा। तो ये अब हमारे अगले स्टेप में हमारी ये जो भाजियाँ थीं ये भी हमने इसकी कटिंग कर ली है।
और अगले स्टेप में अब हमारी जो है लहसुन, प्याज, अदरक की कटिंग होगी मिर्च की। इसके बाद हम अगली प्रोसेस में जाएँगे। तो ये हमारी जो सामग्री थी चटनी की, टोमेटो की चटनी हमारी बन रही है और ये हमने अब सारी कटिंग कर ली है। यहाँ प्याज, अदरक और मिर्च और लहसुन की ये कटिंग हो गई है। और फाइनली हमने ये जो है वर्क अपना कर लिया है। इसके बाद हम इसमें अगली जो प्रोसेस में जाएँगे, वो अगर हम सिलबट्टा में ये तैयार करते हैं तो ये सिलबट्टा में बहुत अच्छा फ्लेवर देती है पिसने के बाद चटनी। तो जहाँ तक संभव हो तो चटनी को सिलबट्टे में लगाना चाहिए। सिलबट्टे से पीसेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसका। पर हम यहाँ अभी दस, साढ़े दस बजे लोगों को खाना देना है यहाँ पे तो इसको हम फास्ट जो है मिक्सी में चलाएँगे ताकि जल्दी वर्क होगा। अभी ये पूरा जो फाइनल टच हुआ है इसमें आधा घंटा लगा हुआ है इसमें। अब आप ये देख रहे होंगे यार क्वांटिटी तो सौ लोगों की लग रही है। तो जब आप कोई भी मटेरियल बनाते हैं तो उस मटेरियल में अगर आपका टेस्टी है तो डेफिनेट है लोग डिमांड करेंगे। अब जब डिमांड होगी दोबारा से कोई मांगेगा कि भाई हमें चटनी ले आओ, तो कहाँ से दोगे? तो जब हम पचास लोगों की बनाते हैं तो उस समय आपको ऐसी स्वादिष्ट जो रेसिपी होती हैं वो सौ लोगों की बनाना चाहिए। और ये आ, किसी का भी भोजन कराने का जो किसी अतिथि को जब हम भोजन कराते हैं तो ये उसकी हमारी जो है एक नैतिक परंपरा रही है कि हमारे भोजन में कमी नहीं होनी चाहिए। भरपूर जो है उसकी आत्मा के हिसाब से जिसे आप रुचि भोग कहते हैं या स्वरुचि भोग कहते हैं तो वो उसे मिलना चाहिए। तो ये हमारी जवाबदारी बनती कि जब हम किसी को भोजन में बुलाते हैं तो हमारे लिए जो है उसे भरपूर उसकी इच्छानुसार जो है उसे खिलाना चाहिए। तो ये हम दरअसल सौ लोगों के हिसाब से बना रहे हैं, मतलब है पचास लोगों के लिए, पर सौ लोगों की वैल्यू हमने यहाँ पे तैयार करी है इसमें। तो अब ये हम फाइनल वर्क जो है मिक्सी में चलाएँगे और ये वर्क हमारा कंप्लीट हो जाएगा। और इसमें जो है हम जीरा वन डालेंगे, और अगर आपके पास जीरा वन नहीं है तो आप इसमें ये क्या कहते हैं जीरा, राई और अन्य थोड़े बहुत लौंग, काली मिर्च इत्यादि मसाले डाल सकते हैं। तो वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको उसमें कितना मसाला डालना है, जितना भी डालोगे ठीक लगेगा उसमें। तो ये यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये हमारा वर्क है।
और इसमें हम ये जो जीरा वन डालेंगे तो उसमें हमारा सारा जो मैंने बताया था कि 10-20 जो है उसमें मसाले जो है बहुत अच्छे से मिले हुए हैं और तीनों नमक है उसमें, समुद्री नमक है और सेंधा नमक है और काला नमक है, तो वो हम मिलाते हैं। तो इसमें हम जो एक और जो फ्लेवर के लिए डालने वाले हैं चीज़ वो है बोरेज की पत्ती, और उसकी कटिंग करके और हम इसे पूरा मिक्स कर देंगे और इसको चलाएंगे। तो ये जो मैं कह रहा था कि ये बोरेज के जो हैं पत्ते हम डालेंगे सात आठ, तो इन सात आठ पत्तों में जो फ्लेवर आएगा अजवाइन का वो बिल्कुल ख़ास होता है और इनको जो है काटने की ज़रूरत नहीं है। देखें आप, ऐसे कांच सा टूटता है ये, ये देखें आप, ये ऐसे टूट जाता है ये ऑटोमेटिकली। तो ये हमारा वर्क हो गया। अब हम इसे मिक्सी की तरफ ले जाते हैं।
तो ये जो वर्क देख रहे हैं दोस्तों, ये है लहसुन, अदरक, प्याज और मिर्च की कटिंग। और ये जो आप देख रहे हैं इसमें चना भाजी है, पालक है, मेथी है, बोरेज की पत्ती और पुदीना है और इसकी कटिंग है। और ये जो हम ख़ास जो डिश बनाने जा रहे हैं वो है हमारी ये। तो ये हमारी जो टमाटर की कटिंग। तो इस टमाटर की कटिंग के साथ ही जो है हम अपनी डिश बनाएंगे और वो होगी टमाटर की चटनी। तो ये आप देख लें, ये हमारा जो वर्क है और इस वर्क के आधार पे जो है हमारा काम होगा। अब हम इसको बस सीधा जो हमने तैयारी कर ली है और इसे हम मिक्सी में चलाएंगे, बस नमक डाल के, और ये चटनी तैयार है सौ लोगों की। तो ये आज का हमारा जो रेसिपी है झटपट।
तो ये हमने इसको मिक्सी में लगा दिया है सारा, जो है बड़े जार में रखना होगा क्योंकि लगभग ये पूरा जो मटेरियल है आपका डेढ़ किलो है। और इसमें हमने बड़ा सा जो है ये दो चम्मच हमने वो जीरा वन डाल दिया है। बस ये फाइनल हमारा वर्क है और इसके बाद हमें इसमें आगे जाना है। ये देख रहे हैं ये काफ़ी भारी इसमें हो गया है, तो लगेगा आराम से जो है दो तीन मिनट खा लेगा ये। इसका ये टेक्सचर देखें आप टोमेटो की चटनी का, ये भी बहुत शानदार आया है। और इसे अब हम जो है टेस्ट कर लेते हैं। बहुत ही गज़ब टेस्ट बन गया इसका। मुझे लगता है कि अब तो साग सब्जी की ज़रूरत भी नहीं लगेगी। बहुत ही शानदार। ये जो आप देख रहे हैं इसका टेक्सचर भी बहुत शानदार बन गया ये टोमेटो चटनी का। और इसका हम टेस्ट देखेंगे तो हम्म गजब, बहुत ही लजीज बन गई ये। अब तो सब्जी की भी ज़रूरत नहीं लगेगी।